हेलो दोस्तों स्वारत है अब सबका मेरे चैनल इंक्यू की रसुई में आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने वाली हूँ मिल्क ब्रेट की रेसीपी तो यहां पर दोस्तों मैंने ब्रेट लिया है और एक कटोरी से कम दूद लिया है सबसे पहले हम गैस का फ्ले मोन करेंगे और कडाही को इस पर रखतेंगे और दूद को इसमें डाल देंगे यहां पर मैंने चार हिसा दूद लिया है टीन हिसा दूद को हम सुखा लेंगे और एक हिसा जो दूद बचेगा उसे से हम बनाएंगे milk bread, तो चलिए दूद को छे से खौला लेते हैं, तो ये दोस्तों दूद उबलने लगा है, अब हम दूद को गया लेंगे, तो ये देखिए दोस्तों दूद सुख चुका है, अब हम इसमें चीनी जाल देंगे, यहाँ पर हम तीन चम चीनी लेंगे चीनी कवचे से मिक्स कर लेंगे अभी मैंने चीनी डाला है तो इसमें थोड़ा चीनी पानी छोड़ देगा तो दूद थोड़ा पतला हो गया है इसको थोड़ा सा और हम सुखा लेंगे इसमें थोड़ा सा लाची डाल देंगे मैंने यहाँ पर एक लाची लिया है लाची को इसमें डाल देंगे अब हम गैस का फ्लेम बन कर देंगे अब इसको ठंदा होने देंगे अब हम चलते हैं ब्रेट की और यहाँ पर मैंने पाच ब्रेड लिया है अब यहाँ पर लेंगे एक हम ग्लास और ग्लास से ब्रेट को हम इस तरह से काट लेंगे यह देखिए यह देखिए दोस्तो तो यह देखिए मैंने ब्रेट को अच्छे से काट लिया है इसका फिलेम हम और तवे को इस पर रख देंगे तवे को हम गरम होने देंगे तवा गरम हो चुका है अब हम इस पर रिफाइन डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से फैल आ लेंगे अब हम इस पर ब्रेट को रख देंगे और ब्रेट को अच्छे से शेक लेंगे अब पलट लेंगे नीचे की तरह अच्छे से सीख चुका है अब देख सकते हैं यह देखिए अब हम गैस का फ्लेम बन कर देंगे इसको प्रेट में निकाल लेंगे तो यह देखिए दोस्तों मैंने ब्रेट को प्लेट में निकाल दिया है अब यहां पर मैंने जो दूद को सुखाया था अब इसको हम लेंगे और इसके उपर डाल देंगे दोस्तों खाने बहुत ही टेस्टी लगता है अब घर पर एक बाद ट्राय जरूर कीजिएगा यह देखिए अब इसको हम एक घंटा के लिए फ्रीज में रख देंगे ताकि यह हमारा मिल्क ब्रेड है अची तरह से ठंडा हो जाए और ठंडा होने के बाद खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों अगर खाना खाने के बाद मीठा खाने को मिल जाए तो मज़ा आ जाता है तो चलिए एक घंटा के लिए इसको हम फ्रीज में रख देते हैं तो दोस्तों एक घंटा हो चुका है और हमारा मिल्क ब्रेड ठंडा हो चुका है अब ये सर्प करने के लिए बिल्कुल रेडी है तो आपको ये रेस्टेपी कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद